Sorry for your time का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Sorry for your time का मतलब होता है कि आपके समय के लिए खेद है, यानी कि आपका मान लीजिए समय किसी व्यक्ति ने लिया और उसे लगता है कि उसने कुछ ज़्यादा ही समय ले लिया है जिसकी वजह से आपको असुविधा हो सकती है या आपको समस्या हो सकती है, तो उसके लिए जब वो माफ़ी मांगना चाहता है कि भाई आपका मैंने बहुत समय लिया या आपका समय थोड़ा बर्बाद किया, उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ, माफ़ी चाहता हूँ, तो उसके लिए वो कहता है Sorry for your time. यानी कि sorry for your time is a polite way to express regret for taking up someone's time or inconveniencing them. It's commonly used when you feel that you may have wasted someone's time or when you want to acknowledge that the person has spent their time helping or assisting you. It's a courteous way to show appreciation for the time and effort someone has dedicated to you. यानी कि जब सामने वाला ये कहना चाहता है कि आपने जो समय दिया है मैं उसकी बिल्कुल कद्र करता हूँ और मैंने आपका बहुत समय लिया, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, और जब उसे आपका एफर्ट और आपकी जो मदद है वो सही लगती है कि आपने काफ़ी समय लगा के उसकी मदद की है, तो उसके लिए वो जब आपका समय ख़राब करवाने के लिए, समय लेने के लिए जब माफ़ी मांगना चाहता है तो ऐसा कहता है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।